नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं Rupnarayan Sharma, resonance PCCP division senior Hindi faculty, और आज हम नए टॉपिक के साथ यहाँ पर हाजिर हुए हैं। कौन सा टॉपिक है? हमने लिया है बच्चों क्लास एट्थ हिंदी, और क्लास एट्थ में जो आपके है भगवान के डाकिए, तो भगवान के डाकिए अपन ने यहाँ पर लिया है। तो सबसे पहले आपको ये याद होना चाहिए कि भगवान के डाकिए में हम पढ़ेंगे क्या, किसने लिखा है और क्या लिखा है। प्यारे बच्चों, रामधारी सिंह दिनकर साहब की यह एक प्यारी सी छोटी सी कविता है जिसके माध्यम से उन्होंने समरसता, किसकी समरसता? जाति, धर्म, वर्ग, भेद, इन सबके बंधनों से मुक्त होकर के एक स्वतंत्र जीवन जीने की प्रेरणा इसमें दी है। बहुत सारे इन्होंने कई उदाहरणों के माध्यम से समझाया, जैसे प्रकृति भेदभाव नहीं करती, जैसे प्रकृति के अंश, आप पेड़ को ले लीजिए, पेड़ भी किसी के साथ भेदभाव नहीं करते, जहाँ पे लगाओगे लग जाएंगे, जैसे रसीले फल उनको देना है वो देंगे। नदियाँ, झरने, तालाब, हाँ, पहाड़, बाग, बगीचे, उपवन, जंगल, कोई किसी के साथ भेदभाव नहीं करता। तो जब प्रकृति के ये अंश किसी के साथ भेदभाव नहीं करते तो फिर हम भेदभाव क्यों करें? इसी को इंगित करते हुए उन्होंने लिखने का प्रयास किया है। छोटी सी कविता है, देखें, समझें और प्रेरणा लें कि पक्षी और बादल ये भगवान के डाकिए हैं। बच्चों, डाकिया क्या काम करता है? एक संदेश को दूसरे संदेश पहुंचाने का काम करता है, और जैसा संदेश है उसमें किसी भी तरह का हेरफेर नहीं करता, पूरी पारदर्शिता रखता है। इसी तरह से भगवान के द्वारा बनाई गई जितनी भी सृष्टि है, प्यारे बच्चों, उस सृष्टि का जो संदेश है, यहाँ पर पक्षी पक्षी को संदेश वाहक कहा गया है और बादल को भी संदेशवाहक कहा गया है। क्यों कहा गया है? कि जिस तरह से भगवान इस पूरी सृष्टि को एक नजर से देखते हैं, इसमें मानव भी रहते हैं, जीव, अचर, चर, थलचर, नभचर, जितने भी जीव जंतु है, इनको समान दृष्टि से देखते हैं। उसी तरह से पक्षी बच्चों समान भाव से उड़ते हैं। इनके लिए इनके लिए न कोई बड़ा है, न कोई छोटा है, न कोई सीमाएं हैं, न कोई जाति है, न कोई धर्म है। प्रातःकाल होता है, भिनसार के समय आसमान में उड़ते हैं, दाना चुगते हैं और संध्या के समय अपने घोंसले में आकर आराम करते हैं। तो ये, ये उनका नेचर है। तो यहाँ पर भगवान के डाके के माध्यम से यही कहना चाहते हैं कि इसी तरह का स्वभाव व्यक्ति का भी होना चाहिए। बादल, बादल की विशेषताएं, बादल आते हैं समान रूप से, गरजते हैं और बरसते हैं, इस धरती की प्यास को बुझाते हैं। अब वो कभी भी ऐसे भेदभाव नहीं करते कि ये धरती भारत की है, चाइना की है, अमेरिका की है या पाकिस्तान की है, रूस की है, जापान की, किसी की भी हो। हाँ, उनका काम है इस धरती की प्यास को बुझाना, हरा भरा बनाना, और प्यारे बच्चों को बनाते हैं बिल्कुल। इसलिए इनको भगवान के डाकिए कहा गया है, जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं। इसका मतलब क्या है? देशों की दूरियों को मिटाते हैं। क्या करते हैं बच्चों? मिटाते हैं। एक देश की जो दूसरे देश की जो सीमाएं हैं, उन सीमाओं को तोड़ते हैं। और तोड़ने का मतलब यहां पर क्या है? वसुदेव कुटुंबकम की भावना सभी के अंदर जगाने का प्रयास करते हैं। अरे हम तो समझ ही नहीं पाते। क्यों समझ क्यों नहीं पाते? क्योंकि हमने अपने देश की सीमाएं बना दी, हमने धर्म बना दिए, हमने जातियां बना दी, और जातियों के बाद में बहुत सारे वर्ग। हाँ, और इसके अलावा हमने अपने आप को जो मानसिकता है उसको संकुचित कर लिया है, यानी सिकोड़ने का प्रयास कर लिया है। हाँ, और हमारी मानसिकताएं इतनी बड़ी सोच नहीं रखती। कौन सी सोच? वसुधैव कुटुंबकम की सोच कि पूरा विश्व ही एक परिवार है। आज भी किसके अंदर है? पक्षी के अंदर है, बादल के अंदर है। हाँ, मगर उनकी लाई गई चिट्ठियां बच्चों, उनके द्वारा लाए गए संदेश को कौन-कौन समझ पाते हैं? पेड़ पौधे पानी पहाड़ बांचते हैं। क्यों? पेड़ पौधे पानी और पहाड़ को वो संदेश क्यों देते हैं? क्योंकि इनका स्वभाव भी पक्षी और बादलों की तरह ही है, जो मानव की स-, आ, समझ से परे है, अलग है। बांचते हैं यानी पढ़ते हैं, क्योंकि आप पेड़ को देख लीजिए, क्या पेड़ किसी के साथ भेदभाव करता है? क्या पेड़ कभी कहता है कि मैं यहाँ पे फल दूंगा वहाँ पे नहीं दूंगा, यहाँ पे फलूंगा वहाँ पे सूखूंगा? नहीं कहता है। जहाँ पे लगाओगे, जहाँ से उसको सींचोगे, वह पल्लवित और पुष्पित और फलित हो जाता है, बिल्कुल हो जाता है। हम तो केवल यह आंकते हैं। प्यारे बच्चों, आंकने का मतलब क्या होता है? अनुमान लगाना, अंदाजा लगाना। क्योंकि मानव तो केवल इतना सा अंदाजा लगा पाता है क्या कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है। बच्चों, हवाएं जब चलती है, हवाओं के वेग से पक्षी उड़ते हैं। अरे हवाओं के वेग से जो, अ, पेड़ पौधों की जो सुगंध है वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहती रहती है। यानी हवा भी कभी किसी के साथ भेदभाव नहीं करती है। और वह सौरभ, सौरभ शब्द का मतलब होता है सुगंध। क्या होता है बच्चों? सुगंध। हवा में तैरते हुए पक्षी के पांखों पर तैरता है, यानी हवा के साथ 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 अरे बादल भी उड़े जा रहे हैं, हवा के साथ पक्षी के पंख भी उड़े जा रहे हैं, हवा के साथ पेड़ भी झूम रहा है, हवा के साथ नदियों में हिलोरें उठ रही है, पानी में, समुद्र में, और हवा के साथ बच्चों जितनी भी प्रकृति है वह लहरा रही है, झूम रही है, नाच रही है। तो क्या हमें आनंद के साथ जीवन व्यतीत नहीं करना चाहिए?
क्यों? और एक देश की धरती, देश का भाप दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। कहने का मतलब क्या है कि एक देश में बर्फ जमती है, दूसरे में पिघलती है। यानी सीमाओं का बंधन पहाड़, बर्फ, नदियां कोई नहीं करता है, पानी कोई नहीं करता है। जब ये इन बंधनों को तोड़ चुके हैं तो फिर हम इस बंधनों में क्यों बंधे? इसलिए हमें भी प्यारे बच्चों, रामधारी सिंह दिनकर जी का एक संदेश है कि हमें भी क्या करना है, वसुधैव कुटुंबकम की भावना अपनाकर पूरे संसार को एक परिवार की तरह अपनाना है, इससे प्रेम करना है, सद्भावनाएं बढ़ानी है, व्यवहार बढ़ाना है। क्योंकि बंधनों में जकड़े रहना ये हमारी प्रकृति का काम नहीं है, तो हमारा भी काम नहीं होना चाहिए। किसने लिखा है बच्चों ये? रामधारी सिंह दिनकर साहब ने। अब हम देखते हैं प्यारे बच्चों इसकी व्याख्याएं। व्याख्याओं के माध्यम से और अच्छा समझ में आएगा, बिल्कुल आएगा। देखो पाठ की व्याख्या। पक्षी और बादल ये भगवान के डाकिए हैं जो एक महादेश से दूसरे महादेश को जाते हैं। हम तो समझ नहीं पाते, मगर उनकी लाई गई चिट्ठियां पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ बांसते हैं। तो प्यारे बच्चों देखो आप, पक्षी और बादल, हवा, इन्हें कोई भी बांध करके नहीं रख सकता। और यह एक महादेश से दूसरे महादेश में ऐसे ही एक जगह से दूसरी जगह आते जाते रहते हैं और एक तरह से वहां का संदेश लेकर के आते हैं। प्यारे बच्चों, हम तो उनकी भाषा को नहीं समझ सकते, क्योंकि एक देश से दूसरे देश में बहती हुई हवा सिर्फ महसूस की जा, जा सकती है। हम उनके द्वारा लाए गए संदेशों को समझ नहीं पाते। उनके द्वारा लाए गए जो ये पत्र है, पेड़ पौधे, पानी, पहाड़, सब अपने अपने तरीके से कहकर के कहकर के सुनाते हैं। जैसे एक देश का पानी दरिया बनकर के बहता है तो दूसरे देश तक पहुंच जा पहुंचता है। ऐसे ही ऊंचे ऊंचे पहाड़ जो प्रकृति है, उन्हें अगर हम देखकर दूर से ही नजर आते हैं तो लगता है जैसे झांक रहे हैं। एक देश से दूसरे देश की आजादी से बहती है और अपनी खुशबू फैलाती है। तो ये सारे के सारे इसी तरह से ये नहीं पढ़ा अपन ने, तो इसी तरह से इसकी व्याख्या हो गई। अब दूसरी व्याख्या फिर देखते हैं अपन। हम तो केवल यह आंकते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है और वह सौरभ हवा में तैरती है, पक्षियों की पांखों पर तैर तैरती है और एक देश का भाव दूसरे देश में पानी बनकर गिरता है। तो प्यारे बच्चों इसकी व्याख्या देखो आप। कवि कहते हैं कि हम तो सिर्फ यह अंदाजा ही लगा सकते हैं, क्या कि एक देश की धरती दूसरे देश को खुशबू भेजती है। हम तो सिर्फ इतना ही अंदाजा लगा सकते हैं कि जब हवा बहती है, पक्षी एक देश से दूसरे देश को जाते हैं, बादल बरसता है, बरसते हैं, इस धरती पर हम तो सिर्फ ये अंदाजा ही लगा सकते हैं कि एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध अर्थात खुशबू भेज रही है और यही हवा के द्वारा खुशबू चारों ओर फैल जाती है। कुछ पक्षी अपने साथ लेकर के चले जाते हैं, कुछ हवा के साथ इधर उधर बहकर निकल जाती है। कवि ने कितनी ही सुंदर कल्पना की और यह सच्चाई भी है बच्चों, जो हमारे प्रकृति में विद्यमान है, जो कि ईश्वर ने हमें बहुत बड़ी देन दी है। और बादल, हवा, पेड़, पक्षी एक जगह से दूसरी जगह अपने संदेश को लेकर जाते हैं और वही इस देश संदेश को समझ पाते हैं। हम इस चीज का अंदाजा नहीं लगा सकते, हम तो सिर्फ महसूस कर सकते हैं। बिल्कुल कहा है, समझ में आया होगा आपको। बिल्कुल आगे चले अपन प्यारे बच्चों, इसमें देखो आप, सबसे पहले अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, दूसरे महादेश, दूसरे महादेश, तो इसमें पहला हो जाएगा। और वह सौरभ हवा में, सौरभ, और यहाँ पर आ जाएगा पक्षियों के पांखों, बिल्कुल हो जाएगा। तीनों समझ में आ गया आपको। आगे देखो आप, पक्षी और बादल की चिट्ठियों को कौन बांच लेते हैं, अभी पढ़ा है अपन ने। पेड़ पौधे, पेड़ पौधे, पानी और पहाड़, ये बांच पाते हैं। आगे चले बच्चों, पक्षी और बादल डाकिए क्यों कहलाते हैं? पक्षी और बादल इसलिए डाकिए कहलाते हैं क्योंकि यह बिना भेदभाव किए एक जगह से इस संदेश दूसरी जगह पर ये लेकर के आते हैं। और भगवान जिस तरह भेदभाव नहीं करते, पक्षी और बादल भी भेदभाव नहीं करते हैं। चौथा, भगवान के डाके की चिट्ठियां कौन कौन ये अपन ने पढ़ाई सही और क्यों? क्योंकि ये समरसता का प्रतीक है, हवाओं के बंधन में नहीं है, किसी भी तरह का कोई सामाजिक बंधन इन पर नहीं है, ईश्वर प्रदत्त है। जिस उद्देश्य से ईश्वर ने इनको बनाया है वो अपना उद्देश्य पूरा करके इस संसार से विदा होते हैं।
आगे है, एक देश की धरती दूसरे देश को किस प्रकार सुगंध भेजती है? हवा के माध्यम से भेजती है, क्योंकि जैसे जैसे सुगंधित हवाएं बहती है, हवाएं चलती है, तो क्या होता है बच्चों, हवाओं के माध्यम से सुगंध पेड़ पौधे और इनकी जो खुशबू है वह उड़ती रहती है। ठीक है, तो इस प्रकार से सुगंध भेजती है। आगे चले अपन ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन भी अपन देख सकते हैं। वस्तुनिष्ठ प्रश्न, भगवान के डाके कवि ने किसको कहा है? बच्चों पक्षी को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू, भगवान के डाकियों की चिट्ठियों को कौन पढ़ते हैं? पेड़ पौधे, बिल्कुल। तीन, भगवान के डाकिए कविता के लेखक रामधारी सिंह दिनकर साहब, बिल्कुल आपने पढ़ा है। चौथा, वह सौरभ हवा में तैरते हुए, पंक्ति में सौरभ, सौरभ शब्द का मतलब होता है सुगंध। क्या होता है? सुगंध। आगे है, पेड़ पौधे पानी पहाड़ बांचते, बांचने का मतलब होता है बच्चों पढ़ना, तो ये भी हो जाएगा। आगे चलें अपन, अब NCERT के क्वेश्चन अपन देख सकते हैं बच्चों। इसमें देखो आप, कवि ने पक्षी और बादल को भगवान के डाके क्यों बताया? भगवान के डाके इसलिए बताया क्योंकि भगवान सभी जगह व्याप्त है, भगवान बिना भेदभाव युक्त है और पक्षी और बादल भी भेदभाव नहीं करते, समान रूप से उड़ते हैं, आते हैं और सबको आनंदित करते हैं। आगे है, पक्षी और बादल द्वारा लाई गई चिट्ठियों को कौन पढ़ पाता है? बिल्कुल इसमें दिया है पेड़ पौधे पानी पहाड़ बाँच पाते हैं। सोचकर लिखिए, क्योंकि वो इसलिए बाँच पाते हैं क्योंकि आ, न कोई धर्म का भेद है, न कोई जाति का, न वर्ग का, हाँ बिल्कुल समान रूप से इस पूरी सृष्टि को एक करके अपने जीवन को जीते हैं। ये पंक्तियों का भाव अपन ने बताई दिया। पक्षी और बादल प्रेम सद्भाव एकता का संदेश एक देश से दूसरे देश को भेजते हैं। बिल्कुल कि प्रत्येक देश के बीच में एकता का भाव होना चाहिए, शांति और सौहार्द का भाव होना चाहिए और इस पूरे विश्व को एक समान रूप से देखा देखना चाहिए। आगे है, पक्षी देश देश में भेद नहीं करती, एक देश से उठा धुआं दूसरे देश में बरस जाता है। बच्चों बिल्कुल कि पक्षी किसी के बीच भेदभाव नहीं करते, अरे वह किसी भी पेड़ पर अपना घोंसला बना लेते हैं। प्रातःकाल भिनसार होते ही आसमान में, अनंत आसमान में उड़ते हैं और दिन भर उड़ने के बाद संध्या के समय अपने घर को लौट करके आते हैं। उसी तरह से बादल जो उठते हैं, हवा के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं और बरसते हैं, गरजते हैं, समान रूप से इस प्यासी धरती के प्यास को बुझाते हैं और सभी को सुख शांति समृद्धि देते हैं। फ़सलें लहराने लगती है तो उसी तरह का भाव हमारा भी होना चाहिए ताकि हम दूसरे लोग, संसार के लोग हमसे सुख और आशाएँ जो रखे वो पूरी हो सके। बच्चों आगे पक्षी बादल के ये पहले पढ़ चुके हैं। एक देश की धरती दूसरे को सुगंध भेजती है, कथन का भाव मैंने आपको बताया किसके माध्यम से, हवा के माध्यम से। सिक्स है, पक्षी और बादल की चिट्ठियों के आदान प्रदान को आप किस दृष्टि में ले देख सकते हैं बच्चों? पक्षी और बादलों की चिट्ठियों का आदान प्रदान हम इस दृष्टि में ले सकते हैं कि देश की समरसता यदि इसी तरह से मानव भी नहीं करे, वसुदेव कुटुंबकम की भावना को हमेशा एक जिंदा रखे, उसका पालन करे और पूरे विश्व को सुख शांति समृद्धि और एक विश्व पूरे विकसित विकास की ओर आगे बढ़ाए तो ही मानव एक भगवान के रूप में और उनके प्रति रूप में देखा जा सकता है। तो बच्चों, आज हमने भगवान के डाकिए पढ़े, हमने कविता पढ़ी, कविता का भाव, कविता की व्याख्या, resonance के द्वारा बनाए गए कुछ प्रश्न, सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव, NCERT के प्रश्न, इन सब की हमने चर्चाएँ की। आपको कैसी लगी? आप प्रतिक्रिया करके हमें बताएँ ताकि हम आपको और बेहतर देने का प्रयास करें। तो सभी प्यारे बच्चों को धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।